जय श्री krishna. आप सबने एकलव्य की कहानी तो सुनी ही है, पर एकलव्य श्री krishna जी से कैसे जुड़े हैं क्या आप जानते हैं? अगर नहीं तो जानने से पहले चैनल की सब्सक्राइब जरूर करें। एकलव्य कुशल धनुर्धर देवशर्वु का पुत्र था जो वासुदेव का भाई था। वासुदेव krishna के पिता थे। जब द्रोणाचार्य ने एकलव्य का दाहिना अंगूठा काट दिया तो भगवान krishna ने उससे बदला लेने के लिए उसे पुनर्जन्म लेने का वरदान दिया। एकलव्य का पुनर्जन्म धृष्टद्युम्न के रूप में हुआ, जो द्रोणाचार्य को मारने के एकमात्र उद्देश्य से बनाई गई यज्ञ अग्नि से बाहर निकला था। यह भी कहा जाता है कि भगवान krishna ने एकलव्य का वध किया था। एकलव्य ने अपने दाहिने अंगूठे का बलिदान देने के बाद खुद को सबसे महान धनुर्धर साबित करने की उसकी प्यास बढ़ गई और उसने खुद को उभयलिंगी होना सिखाया। वह धर्म के मार्ग से भटकने लगा। निषाद व्यात्रज हिरण्यधनुष जरासंध के लंबे समय से सहयोगी थे, जो krishna के दुश्मन थे, और जब krishna रुक्मिणी को ले जा रहे थे तो एकलव्य ने उन्हें रोकने के लिए शिशुपाल और जरासंध के साथ सेना में शामिल हो गए। जब एकलव्य ने उसे चुनौती दी तो krishna ने एकलव्य पर एक चट्टान फेंककर उसे मार डाला।